हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आपको South Indian onion dosa recipe बताऊंगी। और डोसे की रेसिपी बनाने के लिए हमारे को सबसे पहले चावल और उड़द की दाल को, मेथी दाने को भिगो के दो से चार घंटे रखना है। तो मैंने यहाँ पे दो कटोरी चावल लिया है, एक कटोरी उड़द की दाल और एक चम्मच मेथी दाना।
डोसा बनाने के लिए हमें पैटर्न में क्या क्या चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ। दो कटोरी चावल, एक कटोरी उड़द की दाल, एक चम्मच मेथी दाना।
इसको हम धो के तीन से चार घंटे रख देंगे। तीन से चार घंटे के बाद हम इसे मिक्सी में पीस के एक गाढ़ा घोल बनाएंगे।
इन सबको मिला के हमारे को भिगोना है तीन घंटे के लिए।
तो गाढ़ा घोल बना लिया है हमने। ये इसको खमीर करने के लिए हम रख देंगे।
इसके बाद हम इसका पैटर्न।
तो हमारे डोसे का घोल तैयार हो गया है। इसमें खमीर देखो कितना अच्छा आया है। और ये हमारे को थोड़ा पानी चाहिए, खाने वाला थोड़ा सा आधी चम्मच सोडा चाहिए, एक कटोरी भर के प्याज, दो चम्मच सौंफ, एक आधी कटोरी से भी कम करी पत्ता, थोड़ी सी काली मिर्च और डोसा बनाने के लिए तेल और स्वाद अनुसार नमक। तो ये सारा हम इस डोसे के घोल में डालेंगे। तो सबसे पहले हम इस पैटर्न को, सबसे पहले हम डोसे के घोल को, ये बहुत गाढ़ा है तो इसको हम थोड़ा सा ढीला करेंगे और इसको अब हम चलाएंगे अच्छे से। डोसे का घोल देखो, ऐसा डोसे का घोल बनाते हैं। अब इसमें हम डालेंगे सोडा, प्याज डाला हमने इसके अंदर, एक कटोरी भर के प्याज डालना है क्योंकि ये onion dosa है। हरी मिर्ची डालेंगे, सौंफ डालेंगे, करी पत्ता डालेंगे, टेस्ट अनुसार करी पत्ता डालेंगे और और टेस्ट अनुसार हम नमक डालेंगे। और अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको मिक्स करने के लिए हमारे को तीन से चार सेकंड चाहिए और इसको राउंड राउंड करके हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो हमारा डोसा, onion dosa का घोल तैयार है। इसमें हमने सारी चीज़ें डाल के इसको अच्छे से हमने मिला दिया है। अब गैस ऑन करेंगे। और ये मेरे डोसे बनाने वाला बर्तन है। आप इसे नॉन स्टिक तवे पे भी बना सकते हैं, जो डोसे का तवा आता है। ये गर्म हो गया है। अब इस गैस को हम मीडियम करेंगे। थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद हम इसको चारों तरफ मिलाएंगे। इस बर्तन को मैंने पहले एक से दो घंटे पहले ऑयल डाल के चिकना कर लिया था। अब हमारा ऑयल गर्म हो गया है। अब इसके अंदर हम डोसे का घोल डालेंगे।
मैंने इसके अंदर डोसे का घोल चम्मच से तीन चम्मच डाला है। ये घोल हमारे को अच्छे से इसमें राउंड राउंड करके फैलाना है, चम्मच से ही फैलाना है। और ये डोसा थोड़ा सा थिक बनेगा। तो मैंने पैटर्न डाल के इसको फैला लिया है, ये देखो। और ये मेरा सिक गया है थोड़ा सा। अब इसके हम किनारे किनारे ऑयल डालेंगे, बीच में ऑयल डालेंगे, जिससे ये पलटने में टूटे ना और चिपके भी ना। सो ये हमारा सिक गया है। अब इसको हम चम्मच से देखेंगे और अब हम इसको पलटेंगे। एक साइड से हमारा देखो ये ब्राउन हो गया है। अब इसको हम दोनों साइड से अच्छे से सेकेंगे, अच्छे से पलट के सेकेंगे, एकदम क्रिस्पी। जब ये हो जाएगा तब हम इसको उतार देंगे। तो ये मैंने यहाँ उतार दिया है। ये मेरा डोसा तैयार है। इसको मैंने सॉस के साथ रखा है। आप इसे किसी भी चटनी के साथ ले सकते हैं।
ये खाने के लिए आप इसको कैसे भी खा सकते हैं, चटनी के साथ, नारियल चटनी, सांभर में।
प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, Share एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Bye bye.
लेकिन मेरे घर पे।